आने को है भारत का ब्रह्मास्त्र, पूरी दुनिया होगी जद में। भारत बना रहा है दुनिया का सबसे खतरनाक मिसाइल, एक मिनट में छह देश तबाह कर देगी। यूँ तो भारत की नौ मिसाइलें दुश्मन को कहीं भी दिखा सकती हैं मौत। चीन से निपटने के लिए भारत को चाहिए होगा यह ब्रह्मास्त्र। विनाश का दूसरा नाम है। पल भर में कर सकता है मानव जाति का विनाश। करीब दशक भर से ये चर्चा जोरों पर है कि भारत गुपचुप तरीके से दस हजार किलोमीटर की रेंज वाली अंतर महाद्वीपीय मिसाइल यानी आईसीबीएम बना रहा है। हालाँकि आधिकारिक तौर पर इस बात को कभी स्वीकारा नहीं गया कि वो मिसाइल सूर्य ही है, लेकिन आने वाली अग्नि छह पर कयास लग रहे हैं कि ये वही मिसाइल है जिसे लंबे समय से सूर्य कहा जा रहा है। अगर इस बात में जरा भी हकीकत है तो भारतीय सेना के पास जल्द ही एक ऐसी मिसाइल होगी जो दुनिया के किसी भी कोने में मार कर सकेगी। अग्नि पाँच के सफल परीक्षण के बाद बाद भारत ने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यानी आईसीबीएम पर काम करना शुरू कर दिया। अग्नि सीरीज की मिसाइल के तहत अब डीआरडीओ अग्नि सिक्स को लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है और इसकी तैयारी लंबे समय से चल रही थी। अप्रैल 2012 में ही भारत ने 5000 किलोमीटर तक मार करने वाली अग्नि फाइव का सफल परीक्षण किया था। तभी से अग्नि सिक्स पर भी यह काम करने का फैसला ले लिया गया था। हालाँकि डीआरडीओ को की तरफ से यह आधिकारिक तौर पर नहीं कहा गया कि आने वाली मिसाइल की मारक क्षमता 8000 से 12000 किलोमीटर से अधिक होगी। सूत्रों की माने तो अग्नि छः आठ हजार किलोमीटर से भी अधिक दूरी तक मार करने में सक्षम होगी। इसमें एक नहीं बल्कि कई परमाणु मुखास्त्र लगे होंगे। अग्नि सिक्स एक साथ चार से छह हथियार ले जाने में सक्षम होगी, यानी ये एक साथ कई निशाने लगा सकेगी। डीआरडीओ अब तक अग्नि एक, दो, तीन, चार, पाँच का विकास कर चुका है, लेकिन ये मिसाइलें सिर्फ एक ही हथियार ले जाने में सक्षम है। इसके अलावा ब्रह्मोस भी एक बार में एक ही हथियार ले जा सकती है, लेकिन अग्नि सिक्स एक साथ कई हथियार ले जा सकेगी और कई निशाने भी लगा सकेगी। डीआरडीओ का प्लान एक्चुअली है क्या?
DRDO multiple independable re entry vehicle यानी एम I R V छः पर भी काम कर रहा है। ये भी चार से छः हथियार अपने साथ ले जाने में सक्षम होगा और डीआरडीओ इससे जुड़ी सभी तैयारियाँ भी कर रहा है। मिसाइल का डिज़ाइन तैयार है, इंजीनियरिंग भी इन हिस्सों पर काम कर रहे हैं। वैज्ञानिकों ने भी तय कर लिया कि किस तरह मिसाइल में चार से छः मुखास्त्र फिट किए जाएँगे, कैसे और किस तरह यह हथियार मिसाइल से अलग होंगे। जबकि चारों तरफ़ से लगातार खतरा बढ़ता ही जा रहा है। चीन, जैसा मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया था कि चीन के दक्षिण चीन सागर में कृत्रिम द्वीप अब अभेद्य किला बना चुके हैं। इन द्वीपों की सुरक्षा इतनी मज़बूत है कि परिंदा भी बिना मंजूरी के पर नहीं मार सकता। हाल ही में इन कृत्रिम द्वीपों की कुछ तस्वीरें भी आई। और इतना ही नहीं है, वो हज़ार परमाणु बम बनाने की योजना तक बता बना रहा है। यही नहीं, चीन देश के रेगिस्तानी इलाकों में सैकड़ों की तादाद में परमाणु मिसाइलों के लिए साइलो बना रहा है ताकि उन्हें छिपाया जा सके। एशले जे टेलिस कहते हैं कि चीन के इसी खतरे को देखते हुए भारत एक दिन बाध्य हो जाएगा कि वह थर्मोन्यूक्लियर बम का परीक्षण करे। उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि जब भारत यह परीक्षण करता है तो अमेरिका को नई दिल्ली को दंडित करने से बचना चाहिए। मैं यहाँ तक कहना चाहूँगा कि अमेरिका भारत की मदद करे ताकि किसी परमाणु हमले से बचने के लिए एक कारगर प्रतिरोधक क्षमता को हासिल कर सके। भारतीय सेना लगातार अपनी सैन्य ताकत में इजाफा कर रही है। एक के बाद एक रक्षा के क्षेत्र में नई नई इबारतें भारतीय वैज्ञानिक सेना को मज़बूत करने के लिए लिख रहे हैं। ऐसा करने के पीछे भारत केवल एक ही तर्क देता है कि ऐसी खतरनाक मिसाइलों का प्रयोग हिंदुस्तान केवल और केवल आत्मरक्षा के लिए कर रहा है। भारत की तीनों सेनाएँ एक से बढ़कर एक अपने खेमे में जंगी हथियार जोड़ रही हैं। फिर चाहे वो एयरफोर्स के लड़ाकू विमान और मिसाइलें हों या फिर नेवी के जंगी जलपोत, वही थल सेना के लिए तोपों को भी जंगी बेड़े में शामिल किया जा रहा है। इससे साफ़ ज़ाहिर होता है कि हमारी सेनाएँ युद्ध कौशल के साथ साथ युद्ध में फतेह हासिल करने के लिए खुद को तैयार कर रही हैं। भारतीय वैज्ञानिक भी एक के बाद एक नई मिसाइलों को ईजाद कर भारतीय सेना को मजबूती देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें आधुनिक तकनीकी से लैस मिसाइलों को बनाया जा रहा है। सेना को मज़बूत करने के इरादे से सेना में शामिल किया जा रहा है। हाल ही में कई मिसाइलें तैयार हुई और पहले से भी कई मिसाइलें सेना की ताकत की पहचान है।
और जो, और ये मिसाइलें ऐसी हैं जो जो दुश्मन के किले को भी भेज सकती हैं। आजकल वैसे तो कई नौ मिसाइलें हमारी बन चुकी हैं, जिसमें एक मिसाइल जिसका नाम है सूर्य। आज मैं इस वीडियो में उसी के बारे में बात करूँगी। सूर्य मिसाइल पर काम कर रहा है डीआरडीओ। ये है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक सूर्य मिसाइल। सूत्रों और मीडिया रिपोर्टर्स की माने तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ पिछले कई सालों से सूर्य मिसाइल सिस्टम पर काम कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि इस मिसाइल का परीक्षण वर्ष 2017 में होने की उम्मीद थी और भारत की सूर्य मिसाइल दुनिया की सबसे खास मिसाइल है। क्यों है भाई? इस मिसाइल की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यह मिसाइल अपने साथ एक नहीं बल्कि कई परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम होगी। और बेहतर ढंग से अगर इसे समझने का प्रयास करें तो पता चलता है कि यह मिसाइल एक ही साथ कई देशों को या फिर एक ही देश के कई इलाकों को तबाह कर सकती है। इतनी ताकतवर होगी ये मिसाइल के छह देशों को एक मिनट में तबाह कर सकती है। चीन के बीजिंग और शंघाई को एक मिनट में उठ, ये उड़ा दे। चीन और पाकिस्तान मिलकर भी देश के आगे आँख उठाने की हिम्मत नहीं कर पाएँगे। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है सूर्य मिसाइल, कोई आम मिसाइल नहीं। भारत के सर्वाधिक सीक्रेट प्लान के तहत बनाई गई ये मिसाइल की मारक क्षमता के बारे में बताया जा रहा है कि इसकी मारक क्षमता, गैस करिए, दस हजार से बारह हजार किलोमीटर तक की है। यह एक इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल है। इस मिसाइल के भारतीय सेना के जखीरे में शामिल होने के बाद भारतीय सेना हिंदुस्तान में ही बैठे-बैठे यूरोप, एशिया, अफ्रीका, अलास्का और उत्तरी कनाडा तक निशाना लगा सकती है। अभी अमेरिका के पास तेरह हजार किलोमीटर की मारक क्षमता वाली मिसाइल मौजूद है। चीन ने हाल ही में चौदह हजार किलोमीटर तक मार करने वाली डोंगफेंग इकतालीस नाम की मिसाइल का परीक्षण किया है, जबकि रूस के पास अभी दस हजार किलोमीटर और पाकिस्तान के पास सिर्फ दो हजार सात सौ पचास किलोमीटर की रेंज वाली मिसाइल मौजूद है। भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के वैज्ञानिकों की लगातार कोशिश है कि वो भारतीय सेना को मजबूती प्रदान कर सकें। संस्थान के वैज्ञानिकों को होना है का कहना है कि अपने देश की सेना और सेनाओं को वो मजबूती देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके सामने किसी भी देश की सेना घुटने टेक दे और हार मान ले। भारत की ये बैलिस्टिक मिसाइल सूर्या ऐसी है जिसका जवाब चीन के किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल के पास नहीं है।
यह सिस्टम जब तक युद्ध के मैदान में तैनात रहेगा, तब तक भारत के दुश्मन हार के सिवाय कुछ सोच भी नहीं सकेंगे। भारत पाकिस्तान की पुरानी दुश्मनी और चीन की वर्तमान में पैंतरेबाजी ने शीत युद्ध जैसे तो हालात पहले से ही बनाए, बना दिए। ऐसे में भारत के अनु, रक्षा अनुसंधान संगठन और भारतीय सेनाएँ अपनी मजबूती के लिए मिसाइल से लेकर विमान तक खुद भी बना रही हैं। वो किसी देश पर पूरी तरह डिपेंडेंट नहीं हो रही, क्योंकि आत्मनिर्भर भारत जो है, इसी कड़ी के अंदर वो कई चीज़ें बना रहे हैं। और कई चीज़ों को तो वो गुपचुप तरीके से बता रहे हैं, जिसको वो ओपनली स्वीकार भी नहीं कर रहे। और ज़रूरत पड़ने पर ये मित्र देशों से भी खरीद सकते हैं। भारत इस हालात में अपनी मजबूती के सारे उपाय कर रहा है। इसी कड़ी में भारत ने जो है सूर्य मिसाइल का परीक्षण किया। यह अग्नि छह मिसाइल से भी ताकतवर है और जिसने चीन की नींद उड़ा रखी है। इसकी विशेषताएँ सुनोगे तो दंग रह जाओगे। सूर्य भारत के द्वारा विकसित की गई इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, जैसे मैंने अभी बताया। इस मिसाइल की लंबाई 40 मीटर एवं व्यास एक दशमलव एक मीटर और लॉन्चिंग के समय वज़न सत्तर हज़ार किलो था। इसका प्रणोदन प्रोपल्शन का पहला दूसरा चरण स्टेज ठोस है एवं तीसरा द्रव है। इस मिसाइल की स्पीड पैंतीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस किलोमीटर घंटा या यूँ कहें कि उनतीस मैक है। इस मिसाइल की ऑपरेशनल रेंज 12,000 से 16,000 किलोमीटर तक है। इस मिसाइल को डीआरडीओ ने तैयार किया है। यह एक गाइडेड मिसाइल है, अर्थात जिस एरिया या वस्तु को टारगेट कर दिया जाएगा, इसका मटिया मेट समाप्त होना निश्चित ही है। इस मिसाइल की न्यूनतम रेंज 5500 किलोमीटर है। दुश्मनों।